2019 में जब जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया था, तब जम्मू एंड कश्मीर को एक union territory with legislative assembly बना दिया गया था। 2019 जो है एक इंपॉर्टेंट ईयर माना जाता है इन इंडियन पॉलिटिकल हिस्ट्री। वैसे ही 2024 का जो इलेक्शन हुआ है जिसके रिजल्ट्स आ चुके हैं, वो भी एक इंपॉर्टेंट ईयर है ये समझने के लिए कि जम्मू एंड कश्मीर का आगे का आने वाला समय कैसे होने वाला है। इन रिजल्ट्स में देखा गया कि जो एनसी और कांग्रेस का कोलिजन था उनको भारी बहुमत प्राप्त हुई है, जिसमें उनको 49 सीट्स मिली हैं और बीजेपी जो है वो सेकंड लार्जेस्ट पार्टी रही है विद 29 सीट्स। यहां पर देखने वाली बात यह है कि जम्मू कश्मीर की लेजिस्लेटिव असेंबली तो बन रही है, बट जम्मू कश्मीर के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट ने लेजिस्लेटिव गवर्नर को बहुत सारी पावर दी है, लेफ्टिनेंट गवर्नर को बहुत सारी पावर्स दी है। आज के इस सेशन में हम इस बारे में ही बात करने वाले हैं कि यस, जम्मू कश्मीर की लेजिस्लेटिव असेंबली इन इलेक्शन के बाद तो फॉर्म हो जाएगी as a union territory, but क्या पावर्स हैं यहां पर लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास और कैसे ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। Hello students, welcome to CHAHAL ACADEMY. My name is Shubhangi Singh and today we are going to talk about Jammu Kashmir elections and their impact, and furthermore we are going to put more emphasis कि कैसे लेफ्टिनेंट गवर्नर की पावर जो है वो स्ट्रॉन्ग होल्ड है और उसका क्या-क्या इंपैक्ट हमें देखने को मिलेगा। जम्मू कश्मीर के इलेक्शन रिजल्ट आ चुके हैं। यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है ये समझना कि जम्मू कश्मीर की असेंबली जो है वो all together as a union territory क्या इंपैक्ट डाल सकती है। जम्मू कश्मीर 2019 रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत दो यूनियन टेरिटरीज बनाई गई थी, जम्मू एंड कश्मीर जहां पे union territory with legislative assembly होगी जैसे कि दिल्ली है, और लद्दाख को यूनियन टेरिटरी बनाया गया जहां पर लेजिस्लेटिव असेंबली की प्रेजेंस नहीं है। अब रिसेंटली ये जो इलेक्शंस अनाउंस हुए हैं और इनका रिजल्ट आया है, इनके लेंस के थ्रू हमें देखना है कि एलजी का जो पावर है ना ही सिर्फ एमएलएज नॉमिनेट करने का, साथ ही साथ अगर कोई बहुमत नहीं आती तो भी बहुत पावर हमें देखने को मिलती लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास। इसके अलावा कौन-कौन सी पावर्स हैं जो लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास इस वक्त हैं जिनको वो यूज कर सकते हैं और जिनका इंपैक्ट देखने को मिल सकता है जम्मू एंड कश्मीर की यूनियन टेरिटरी पर। अब बात कर लेते हैं जो 90 सीट्स का रिजल्ट आया है जम्मू एंड कश्मीर के असेंबली इलेक्शंस पे। यहां पर जैसा कि मैंने बताया कि बहुमत जो है वो रही नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के कोलिजन के पास, जहां पर उनको 48 सीट्स प्राप्त हुई हैं, और सेकंड लार्जेस्ट पार्टी जो है वो national party of Bharatiya Janata party रही है विद 28 सीट्स, और ये इलेक्शन रिजल्ट्स जो है डिक्लेयर हो चुके हैं। क्योंकि ये फर्स्ट इलेक्शन है, क्योंकि ये फर्स्ट इलेक्शन है आफ्टर आफ्टर 2019 जब ये रीऑर्गेनाइजेशन आया और साथ ही साथ आर्टिकल 370 को हटा दिया गया, उसके बाद का पहला इलेक्शन है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, ताकि इससे रिलेटेड सारे डायमेंशंस जो हैं हमें उसमें क्लैरिटी मिले। और यहाँ पर हम बात करने वाले हैं इन्हीं इलेक्शंस के बारे में और कैसे लेफ्टिनेंट गवर्नर की पावर, लेजिस्लेटिव असेंबली की पावर एग्जिस्ट करेगी उसके बारे में, और साथ ही साथ क्या इंपैक्ट रहा है इस रीऑर्गेनाइजेशन का और अबॉर्गेशन ऑफ आर्टिकल 370 का। अब अगर हम यहाँ बात करें आर्टिकल 370 की, तो आर्टिकल 370 जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में था वो स्पेशल स्टेटस देता था किसको, जम्मू और कश्मीर को, क्योंकि ये एक ऐसा रीजन था जो डिस्प्यूटेड था by India, Pakistan and China. तो यहाँ पर एक स्पेशल स्टेटस मिला हुआ था जम्मू एंड कश्मीर को। अब ये ड्राफ्ट किसने किया था? It was drafted by N Gopalaswami Ayyangar, जो कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ इंडिया के मेंबर थे, और उन्होंने ऐड किया था कि ये टेम्पररी प्रोविजन है, ये एक परमानेंट प्रोविजन नहीं है, ये एक टेम्पररी प्रोविजन है। ये क्लियरली ऐड हुआ था इन 1949 इटसेल्फ। यहां पर अलाउड था कि जो स्टेट है जम्मू कश्मीर स्टेट जो 2019 से पहले होता था, कि वो अपना कॉन्स्टिट्यूशन, अपना फ्लैग और ऑटोनॉमी रख सकता है मोस्ट ऑफ द मैटर्स पर, एक्सेप्ट फॉर थ्री। पहला डिफेंस, दूसरा फॉरेन अफेयर्स और तीसरा कम्युनिकेशन। तो यहाँ पे उनका अपना अलग कॉन्स्टिट्यूशन था, यहाँ पर उनके पास अपना अलग फ्लैग था, उनके पास अपनी ऑटोनॉमी थी। बस तीन चीजों के लिए स्टेट जो है वो बाधित नहीं था, वो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वहां पर काम कर सकती थी, वो था defence, foreign affairs and communication. अब ये जो डिसीजन था या ये जो प्रोविजन था ये किस चीज पे बेस्ड था? ये बेस्ड था जो टर्म्स डिसाइड हुए थे इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन में, जिसको साइन किया था महाराजा हरि सिंह ने, जो कि रूरल थे जम्मू कश्मीर के, और इन्होंने ये साइन किया था 1947 में कि वो इंडिया को ज्वाइन करेंगे, जब ये चॉइस थी कि इंडिया पाकिस्तान को ज्वाइन करना है, और यहाँ पर हरि सिंह ने डिसाइड किया कि वो इंडिया को ज्वाइन करेंगे, और ये ज्वाइन उन्होंने तब डिसाइड किया था जब उन्होंने जम्मू एंड कश्मीर में इन्वेजन देखा बाय पाकिस्तान। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये डिसीजन हरि सिंह का था और उसके बेसिस पर ये सारे प्रोविजंस जो हैं उसके बाद क्रिएट हुए हैं। ये स्पेशल प्रोविजन आर्टिकल 370 के तहत मिला। अब आर्टिकल 370 370 को हटा दिया गया 2019 में जब Jammu and Kashmir reorganisation act लाया गया। उसमें दो यूनियन टेरिटरीज की बात हुई। सबसे पहले जम्मू एंड कश्मीर जो कि एक union territory with legislative assembly रहेगी, और दूसरा लद्दाख जो एक union territory without legislative assembly रहेगी।
At present Ladakh is also fighting for its right. Sonam Wangchuk who has walked till Delhi to demand the rights, यहाँ पर भी इशू चल रहा है। इसके बारे में डिटेल समझने के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट में एक वीडियो है अबाउट दिस कॉन्फ्लिक्ट और जो यहाँ पर डिमांड्स है रिलेटेड टू लद्दाख, आप जाकर देख सकते हैं। अब हम आ जाते हैं Jammu and Kashmir reorganisation act की तरफ। अब बेसिकली जो ये इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन हुआ था 1947 में, उसके तहत सिर्फ वो मैटर जो कि डिफेंस, फॉरेन अफेयर्स और कम्युनिकेशन से रिलेटेड है, उनके अलावा स्टेट जो है वो उन पे काम कर सकता है। उसके अलावा स्टेट का अलग कॉन्स्टिट्यूशन था, अलग फ्लैग था। अब आर्टिकल 37 जो था, आर्टिकल 37 जो था, उसके हिसाब से इंडियन पार्लियामेंट के पास बहुत लिमिटेड पावर थी। इंडियन पार्लियामेंट के पास बहुत लिमिटेड पावर थी ताकि वो लेजिस्लेशन कर सके, कोई लॉ ला सके जम्मू कश्मीर में। और ओवर द इयर्स जो सेंटर की लॉ मेकिंग पावर थी उसको एक्सटेंड किया गया कुछ कुछ सब्जेक्ट्स को इंक्लूड करने के लिए फ्रॉम द यूनियन लिस्ट। जो यूनियन लिस्ट है वो लिस्ट वन है सेवन शेड्यूल में, उसमें वो सारे सब्जेक्ट्स दिए हुए हैं जिसपे सेंटर जो है लेजिस्लेशन कर सकता है। तो धीरे धीरे साल के बढ़ते बढ़ते यहाँ पर सेंटर के पास लॉ मेकिंग पावर्स जो है वो एक्सटेंड हुई, बट यहाँ पर फिर भी जो लेजिस्लेशन था सेंटर के पास, इंडियन पार्लियामेंट के पास, वो बहुत लिमिटेड था। फिर Jammu Kashmir reorganisation act of 2019, जिसने सिग्निफिकेंटली ऑल्टर कर दिया, चेंज कर दिया इस गवर्नेंस स्ट्रक्चर को, जहां पर जम्मू एंड कश्मीर को डिफरेंट ट्रीट किया जाता था, एक स्पेशल स्टेटस दिया जाता था देन द होल कंट्री। तो ये गवर्नेंस स्ट्रक्चर जो है इसको ऑल टुगेदर बदल दिया गया। और यहाँ पर जो सबसे ज्यादा रोल पे एम्फेसिस हमें करना है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर के रोल पे करना है कि रोल जो है लेफ्टिनेंट गवर्नर का इनहेंस कर दिया गया, बढ़ा दिया गया as compare to the state assembly. जो स्टेट असेंबली में लेफ्टिनेंट गवर्नर का रोल होता था उसके कंपैरिजन में जब वो union territory with legislative assembly बनी तो यहाँ पे गवर्नर का रोल बढ़ा दिया गया। अब जब ये कह रहे हैं कि रोल बढ़ा दिया गया, यहाँ पे जो शिफ्ट है ये क्लियरली एविडेंट है दो प्रोविजन से। अब इन दोनों प्रोविजंस की हम बात कर लेते हैं। सबसे पहला प्रोविजन है सेक्शन 32 ऑफ द एक्ट, जो क्लियरली कहता है कि legislative powers of the assembly, basically वो सब्जेक्ट जो कि प्रोविजंस हैं इस एक्ट के, यहाँ पर लेजिस्लेटिव असेंबली जो है वो लॉ बना सकती है सारे या फिर कुछ पार्ट्स के लिए जो union territory of Jammu and Kashmir के हैं।
उन मैटर्स पे जो कि स्टेट लिस्ट में दिए हुए हैं। ये लिस्ट टू है सेवेंथ शेड्यूल में, इन जो सारे सब्जेक्ट्स इंक्लूड करते हैं जिन पे स्टेट लेजिस्लेशन कर सकता है। तो यहाँ पे क्लियरली बोला गया है कि जो ये लेजिस्लेटिव असेंबली बन रही है जम्मू एंड कश्मीर की, वो सारे मैटर्स पर लेजिस्लेशन कर सकती है जो स्टेट लिस्ट में दिए हुए हैं, एक्सेप्ट फॉर टू। सिर्फ दो, दो ऐसी चीजें बोली गई जो स्टेट लिस्ट में है बट उन पे लेजिस्लेशन नहीं हो सकता, वो है entry one and entry two, public order and police. इसके अलावा कॉन्करेंट लिस्ट पे भी स्टेट असेंबली, यूनियन टेरिटरी की जो असेंबली है, वो लेजिस्लेटिव असेंबली जो बनी है, वो कॉन्करेंट लिस्ट के सब्जेक्ट्स पर भी लेजिस्लेशन कर सकती है, बट वो कॉन्फ्लिक्ट में नहीं होने चाहिए सेंट्रल लॉज के साथ। तो ये पहला प्रोविजन जो है क्लियर करता है कि यहाँ पर सिर्फ दो स्टेट लिस्ट में ऐसे दो चीजें हैं जिन पे लेजिस्लेशन नहीं कर सकती है जम्मू कश्मीर की लेजिस्लेटिव असेंबली। कॉन्करेंट लिस्ट में सारे सब्जेक्ट्स पर कर सकती है, बट जो भी सब्जेक्ट कॉन्फ्लिक्ट में होगा सेंट्रल लॉ को, वहाँ पर सेंट्रल लॉ जो है वो सुपरसीड कर जाएगा, उसको, उसको प्राइम इंपॉर्टेंस और उसको प्राइम कंसिडरेशन मिलेगा। अब सेकंड जो है वो है सेक्शन 36। सेक्शन 36 जो है वो बेसिकली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज हाईलाइट करता है और एक बहुत सिग्निफिकेंट कंडीशन बनाता है कि कोई भी फाइनेंशियल बिल्स या फिर अमेंडमेंट की कोई भी फाइनेंशियल बिल या फिर अमेंडमेंट जो है वो इंट्रोड्यूस नहीं किया जा सकते या असेंबली में नहीं लाए जा सकते विदाउट लेफ्टिनेंट गवर्नर्स रिकमेंडेशन। अगर लेफ्टिनेंट गवर्नर ने रिकमेंडेशन नहीं दी तो फाइनेंशियल बिल्स और अमेंडमेंट्स जो हैं वो असेंबली में आएँगे ही नहीं, इंट्रोड्यूस ही नहीं होंगे। अगर, अगर वो अमेंड कर रहे हैं कोई लॉ या फिर फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन जो union territory of Jammu and Kashmir की है। अब ये बहुत ही ब्रॉड, इसका स्कोप जो है बहुत ज्यादा है इस पर्टिकुलर क्लॉज का, और मोस्ट पॉलिसी डिसीजन जिनके फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन है वो कहाँ से आएँगे, वो रेकमेंड होके आएँगे लेफ्टिनेंट गवर्नर से। तो यहाँ पर लेफ्टिनेंट गवर्नर को एक अच्छा खासा कंट्रोल मिल रहा है लेजिस्लेटिव मैटर्स जो कि फाइनेंशियल ऑब्लिगेशंस और इम्प्लीकेशंस के साथ आ रहे हैं। दैट मींस लेफ्टिनेंट गवर्नर को एक इंपॉर्टेंट रोल दिया जा रहा है ताकि यूनियन टेरिटरी की जो लेजिस्लेटिव पावर्स हैं स्पेशली विद फाइनेंशियल ऑब्लिगेशंस, उस पे गवर्नर, लेफ्टिनेंट गवर्नर का स्ट्रॉन्ग होल्ड रहे। अब इन डिटेल डिस्कस करते हैं जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 में जो आया है वो क्या पावर्स लेके आया है लेफ्टिनेंट गवर्नर के लिए और क्या स्पेसिफिकेशंस है।
तो यहाँ पर सेक्शन 53 के हिसाब से कुछ पर्टिकुलर पावर्स जो हैं वो एलजी यूज कर सकते हैं एट हिज डिस्क्रिशन। अब ये कौन से मैटर्स हैं जो लेफ्टिनेंट गवर्नर अपने डिस्क्रिशन पे एग्जीक्यूट कर सकते हैं? सबसे पहला है जो भी मैटर्स लेजिस्लेटिव असेंबली के पावर के बाहर है, लेजिस्लेटिव असेंबली की जो भी पावर है उसके बियॉन्ड अगर कोई मैटर है तो लेफ्टिनेंट गवर्नर का डिस्क्रिशन है, वो अपने डिस्क्रिशन के हिसाब से डिसीजन लेंगे। फर्दरमोर, जब भी जुडिशियल फंक्शंस या डिस्क्रिशनरी फंक्शंस आएँगे तो एलजी जो है वो अपने हिसाब से उन मैटर्स पर डिसीजन लेंगे। जब भी जुडिशरी फंक्शंस होंगे तो लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है वो अपने आप डिसीजंस लेंगे। Anything that is related to all India services या फिर एंटी करप्शन ब्यूरो, तो सारे मैटर्स जो ऑल इंडिया सर्विसेज और एंटी करप्शन ब्यूरो से रिलेटेड हैं वो कौन देखेगा? वो भी लेफ्टिनेंट गवर्नर देखेंगे और यहाँ पर भी अपना डिस्क्रिशन जो है एक्सरसाइज करेंगे। अब ये जो अरेंजमेंट है जो हमें पावर्स डिस्क्रिशन की देखने को मिली और उससे पहले जो हमने दो प्रोविजंस पढ़े Jammu and Kashmir reorganisation act से, उसे क्लियरली दिखता है कि एक सिग्निफिकेंट एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है किसके पास? लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास, जो कि सिर्फ पब्लिक ऑर्डर और पुलिस को, पुलिस तक लिमिटेड नहीं है। यहाँ पर ब्यूरोक्रेसी, क्योंकि ऑल इंडिया सर्विसेज की बात हो रही है, और एंटी करप्शन मेजर्स क्योंकि एंटी करप्शन ब्यूरो की बात हो रही है, वहाँ तक स्कोप है लेफ्टिनेंट गवर्नर की पावर्स का। साथ ही साथ इस एक्ट में ये मेंशन्ड है कि जो डिसीजंस एलजी के हैं अपने डिस्क्रिशन पे लेने के, वो फाइनल है और वो कोर्ट में चैलेंज नहीं हो सकते हैं। They can not be challenge in court. ना ही कोई एडवाइस जो मिनिस्टर्स दे रहे हैं एलजी को, लेफ्टिनेंट गवर्नर को, उसको भी क्वेश्चन किया जा सकता है लीगली। तो यहाँ पर एक certain amount of judicial protection भी मिल रहा है लेफ्टिनेंट गवर्नर को। जब वो अपने डिस्क्रिशन के हिसाब से एक्ट करेंगे तो उस डिसीजन को चैलेंज नहीं किया जा सकता है कोर्ट में। और अगेन यहाँ पर जो डिस्क्रिशन है जो लेफ्टिनेंट गवर्नर को मिला है वो एक बहुत ही ब्रॉड स्कोप दे रहा है, जिसमें, जिसमें, जिसकी वजह से रीसेंट एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस जो है वो देखे जा सकते हैं। और जैसे कि यहाँ पर लेफ्टिनेंट गवर्नर ने एडवोकेट जनरल को अपॉइंट कर सकते हैं, लॉ ऑफिसर्स, और साथ ही साथ इन्फ्लुएंस कर सकते हैं जुडिशियल डिसीजंस को। तो यहाँ पर ये इफेक्ट हमें देखने को मिला है in terms of lieutenant governor stronghold, in terms of his scope of administrative powers, legislative powers and discretion. अब अगर हम बात करें 2019 के जो ये रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया और आर्टिकल 370 का अबॉर्गेशन हुआ, उसके ही रिजल्ट है कि 2024 में यहाँ फ्रेश लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शंस हुए हैं जम्मू एंड कश्मीर की यूनियन टेरिटरी के लिए। यहाँ पर जरूरी हो जाता है कि हम एक थॉरो एनालिसिस करें, एक थॉरो क्लियर अंडरस्टैंडिंग रखें कि क्या इंपैक्ट आया है आर्टिकल 370 के अबॉर्गेशन से और कैसे सिनेरियोज जो है union territory of Jammu and Kashmir में चेंज हुए हैं। यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट जो है वो है decline in violence. Significant decline देखा गया है of violence in Jammu and Kashmir since abrogation of article 370। अगर ऑफिशियल डेटा की बात करें तो नंबर ऑफ टेररिस्ट इंसिडेंट्स जो है वो 50% से ज्यादा हो गए हैं और 50% से ज्यादा कम हो गए हैं। और जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उन्होंने 300 मिलिटेंट्स से ऊपर, उससे ज्यादा मिलिटेंट्स को मार गिराया है। तो यहाँ पर वायलेंट इंसिडेंट्स जो हैं वो उनका अकरेंस जो है वो कम देखने को मिला है। साथ ही साथ इनहांस इंफ्रास्ट्रक्चर देखने को मिला है। गवर्नमेंट ने बिकॉज ऑफ द सेफ्टी जो यहाँ पे लेसर वायलेंस हो रहा है उसकी वजह से इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसके डेवलपमेंट पे फोकस किया है ताकि यहाँ की इकोनॉमी जो है वो बूम कर सके। तो गवर्नमेंट ने इन्वेस्ट किया है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में in the union territory of Jammu and Kashmir. यहाँ पर construction of new roads, tunnels, power line, bridges, ताकि यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट से जो इकोनॉमी में बूस्ट एक्सपेक्टेड है वो देखा जा सके। तो government is working in this direction and using the advantage कि यहाँ पर जब वायलेंस डिक्रीज है लोगों को बेटर अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, एक बेटर एनवायरमेंट क्रिएट होना चाहिए and government is working for the same. अब अगर यहाँ पे आप डेटा देखेंगे तो fewer injuries and death among security forces. अगर सिक्योरिटी फोर्सेस की बात करें उनकी इंजरीज और डेथ रेट जो है, स्पेशली अगर हम बात करें 52 मंथ्स बिफोर अगस्त 5 2019 जब Jammu and Kashmir reorganisation act आया था एंड 52 मंथ्स आफ्टर अगस्त 5 2019, तो यहाँ पर हम पूरे 52 मंथ्स का यहाँ पर डिफरेंस दिखा रहे हैं। तो अगर हम बात करें टेररिस्ट इनिशिएटेड इंसिडेंट्स तो 765 से वो 455 हो गए हैं। Then we can see attacks on civilians 193 से 156, सिविलियन कैजुअलिटीज 234 से 131, then we have encounters 390, 338, security forces injured it is less than half, 1098, अब का नंबर है 334, एंड सिक्योरिटी फोर्सेस किल्ड 355 से कम होके 125 हो गए हैं। पॉलिटिकल या किसी भी रीजंस के वक्त रीजंस की वजह से जम्मू कश्मीर जो था एक हेवन था टेररिस्ट के लिए और इंसर्जेंट ग्रुप्स के लिए। अब यहाँ पर देखा जा रहा है कि ये जो रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया है उसका एक अच्छा इंपैक्ट है, एक तो वॉयलेंस डिक्रीज करने में और साथ ही साथ सिक्योरिटी फोर्सेस जो कि बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही इमोशनली अटैच्ड है। अगर हम बात करें इंडियन इंडियन फोरा जो है वो सिविलियन अपने आर्मी फोर्सेस से, तो यहाँ पर उनका इंपॉर्टेंस जो है उस पर ड्यू कंसिडरेशन दिया जा रहा है और यहाँ पे इंजरीज और डेथ्स जो है कम होते हुए दिखी हैं। साथ ही साथ इम्प्रूव्ड इकोनॉमिक डेवलपमेंट देखने को मिला है। गवर्नमेंट कई इनिशिएटिव्स लेके आई है for boosting the economic development of Jammu and Kashmir, Prime Minister Development Package, Industrial Development Scheme, और इन स्कीम्स की वजह से इन एरिया में इन्वेस्टमेंट बढ़ा है, जॉब क्रिएशन बढ़ी है और इकोनॉमिक ग्रोथ देखी गई है इस रीजन में। अब यहाँ पर आप डेटा देख सकते हैं, इस पर्टिकुलर यूनियन टेरिटरी में टैक्स रेवेन्यू ग्रोथ देखा गया है 31% का। 2022-23 में जीएसडीपी जो है जम्मू एंड कश्मीर का ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट वो 8% पे बढ़ा है एट कांस्टेंट प्राइसेस, जबकि नेशनल लेवल एवरेज लेवल जो है वो 7% है। सो यहाँ पर हम इकोनॉमिक बेनिफिट भी देख सकते हैं। यहाँ पर इस ग्राफ में रेवेन्यू रिसिप्ट्स दी हुई हैं यूनियन टेरिटरी के, and you can see by 2023 as compare to 2013 the number has the number has almost number is almost 5 times in terms of revenue receipts, and it is a good indicator for the improvement that is being seen in the economy. साथ ही साथ जम्मू कश्मीर की जो इकोनॉमी है वो हेविली डिपेंडेंट है टूरिज्म पे। अब यहाँ पर जो वायलेंस में भारी कमी हुई है उससे माहौल बढ़िया हो गया और टूरिज्म को बहुत बढ़िया बूस्ट मिला है। वो जो पोटेंशियल है टूरिज्म का, जन्नत जो जम्मू एंड कश्मीर को हम स्पेशली बोलते हैं कि धरती पर जन्नत है, उस टूरिज्म पोटेंशियल को यूज करने का अपॉर्चुनिटी और यहाँ पर टूरिज्म जो है बढ़ते हुए भी दिखा गया है। नंबर ऑफ टूरिस्ट जिन्होंने जम्मू एंड कश्मीर को विजिट किया है वो सिग्निफिकेंटली बढ़ गया है जब से आर्टिकल 370 हटाया गया है। अब यहाँ पे कॉम्बिनेशन ऑफ फैक्टर्स हैं, बेटर सिक्योरिटी है, मार्केटिंग है, नए नए टूरिज्म इनिशिएटिव्स आए हैं। अब अगर रिपोर्ट की बात करें तो जम्मू एंड कश्मीर में देखा गया है 1.62 करोड़ टूरिस्ट इन 2022, जो कि हाईएस्ट है since India got independence. This is the highest number since India has got independence, and this has been facilitated with a variety of factors कि यहाँ पे बेटर सिक्योरिटी है, बेटर फैसिलिटीज हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बेटर हो गया है और साथ ही साथ इनकी मार्केटिंग और टूरिज्म इनिशिएटिव जो है नए, उस वजह से भी हमें यहाँ पर टूरिज्म में बढ़त देखने के लिए मिल रही है। Now that we have understood the topic, I hope आपको टॉपिक में क्लैरिटी मिल गई और मैं अज्यूम कर रही हूँ कि आपको ये टॉपिक में क्लैरिटी आ गई। तो यहाँ पर हम एक मेंस का प्रैक्टिस क्वेश्चन देख लेते हैं और इससे रिलेटेड जो डायमेंशंस हैं आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। क्वेश्चन ये, discuss the implications of 2024 elections in Jammu and Kashmir Union Territory. अब यहाँ पे इम्प्लीकेशंस की बात हुई है, ठीक है।
of Jammu and Kashmir on the region's political landscape. अब सबसे पहले इंप्लीकेशंस क्या है 2024 इलेक्शन, लेजिस्लेटिव इलेक्शन जो जम्मू एंड कश्मीर हुए हैं उस रीजन के पॉलिटिकल लैंडस्केप पे, और इसकी रिलेशनशिप जो सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ क्या है उस पर क्या इंप्लीकेशन है। तो दो चीजों पे इंप्लीकेशन बताने हैं कि रीजन के पॉलिटिकल लैंडस्केप पे क्या इंप्लीकेशन है और रिलेशनशिप विद सेंट्रल गवर्नमेंट पे क्या इंप्लीकेशन है। साथ ही साथ आप अपने आंसर में फैक्टर्स देखेंगे जैसे कि इलेक्टोरल इंटीग्रिटी, लोकल गवर्नेंस और क्या पोटेंशियल इंपैक्ट हो सकता है peace and security in the region. That was all from my side. Please send in your answers in the comment section. Our team will get back to you on this. For more such videos and topic related content for your preparation of exam, please subscribe to our channel of YouTube. That was all from my side. Thank you so much.